और ये समझिए कि जब भी क्रांति हुई है उसमें हिम्मत दिखाने का काम बिहारियों ने किया है और वही बिहारियों ने कर दिखाया। सरकार भी ये सोचने पर मजबूर हो गई कि ये छात्र हैं, ये किसान आंदोलन नहीं है, ये छात्र आंदोलन है। देखिए, बिहार के छात्र हमेशा से आंदोलन का नेतृत्व किए हैं। आप जयप्रकाश नारायण से उठा के देख लीजिए, बयालीस की क्रांति आप देख लीजिए, वो जो भी आंदोलन हुआ है बिहार से ही हुआ है और हम बिहारी ही तो हैं।
बयालीस की क्रांति के समय
और छात्र आंदोलन जब जब हुआ है तब तक सत्ता बदली है। और एक सप्ताह के अंदर इस पर बयान आना चाहिए कि अब हमने ये कर दिया है, अब बच्चों को दिक्कत नहीं होगी। अगर आपने ऐसा नहीं किया और एक सप्ताह से ज़्यादा किया तो आप ये समझिए कि अब बच्चे कहीं से भी मानने के लिए तैयार नहीं हैं। ऐसा नहीं कि कमेटी गठित गठित हो गई और छः महीना एग्जाम को टाल दिया गया, बच्चे अब मानने वाले नहीं है, उसका एग्जाम लीजिए, उसकी ज्वाइनिंग करवाइए।
नमस्कार, आप देख रहे हैं The India Top, मैं हूं Aadesh Puri. आपको बता दें कि छात्र आंदोलन का असर ये हुआ कि रेलवे ने, रेलवे के कार्यों में कहें तो सरकार ने हस्तक्षेप किया है और दोनों परीक्षाओं पर रोक लगा दी है। एक कमेटी गठन करने का निर्णय लिया गया है और छात्रों से भी अब वार्ता होगी, छात्रों से भी वार्ता होगी। SK jha सर हैं, विस्तार से बताएंगे कि आखिर हुआ क्या है। सर जरा बताते क्या निर्णय लिया गया है।
देखिए, कहीं ना कहीं से सरकार भी ये सोचने पर मजबूर हो गई कि ये छात्र हैं, ये किसान आंदोलन नहीं है, ये छात्र आंदोलन है। और छात्र आंदोलन जब जब हुआ है तब तक सत्ता बदली है, तो कहीं ना कहीं सरकार को इस बात पर तुरंत जो है संज्ञान लेना पड़ा। आप समझिए कि rrb कितनी रूड थी कि कल शाम में भी उन्होंने नोटिस निकाल दिया कि जो लोग ट्रेन रोकेंगे उनको डिबार कर देंगे, हम जो है उसका वीडियो की जांच होगी और उन लोगों को डिबार किया जाएगा। लेकिन जब सरकार ने संज्ञान लिया तो अब तो rrb को सुनना ही पड़ेगा, अब दूसरा कोई उपाय बचा नहीं है। लेकिन इसमें थोड़ा सा एक कमेटी गठन करेंगे, बच्चों से बात करेंगे, rrb बात करेगी बच्चों से, इसके लिए कमेटी गठन, सब बात ठीक है, लेकिन तुरंत किया जाए। अब इसमें एक सप्ताह से ज़्यादा का समय ना लिया जाए। एक सप्ताह के अंदर आप इस चीज़ को ठीक कीजिए, ये सख्त से सख्त इस पर कार्रवाई हो और एक सप्ताह के अंदर इस पर बयान आना चाहिए कि अब हमने ये कर दिया है, अब बच्चों को दिक्कत नहीं होगी। अगर आपने ऐसा नहीं किया और एक सप्ताह से ज़्यादा किया तो आप ये समझिए कि अब बच्चे कहीं से भी मानने के लिए तैयार नहीं हैं। आपको हर हाल में ये चीज़ एक सप्ताह के अंदर क्लियर करना होगा कि आप क्या किए हैं। इसके लिए आप प्रॉपर वे में दो दिन तीन दिन पे नोटिस निकालिए कि हाँ अब ये बात यहाँ तक पहुँची है, इसके लिए कमेटी गठित हुई है, ताकि हम लोगों को भी पता चले। और इस कमेटी गठन के नाम पे आप इसको छः महीना नहीं लटका सकते हैं। ऐसा नहीं कि कमेटी गठित गठित हो गई और छः महीना एग्जाम को टाल दिया गया, बच्चे अब मानने वाले नहीं है, उसका एग्जाम लीजिए, उसकी ज्वाइनिंग करवाइए।
इसलिए सरकार से हम नम्र निवेदन करेंगे कि अब ये बहुत दिन तक ही चलेगा नहीं। अब जो इसको आप छः महीना तक लटका के 2024 ले जाइएगा, ये नहीं होगा। आप इसको सरकार से हमारा नम्र निवेदन है कि बच्चे सभी शांत तब तक रहेंगे जब तक आप अपना नोटिस नहीं दीजिएगा। लेकिन इसकी भी एक समय सीमा होनी चाहिए, समय सीमा पे बात होनी चाहिए। और अगर समय सीमा पे बात नहीं हुई तो ये जो आप कहिएगा कि छः महीना तक और बच्चे इंतजार करेंगे, ऐसा कुछ नहीं होना है। इसलिए हम सरकार से नम्र निवेदन करेंगे कि एकदम समय सीमा के अंदर इस बात को देखा जाए। और ये बहुत अच्छा पहल है सरकार के द्वारा और बच्चों की जीत है। कहीं ना कहीं से आज 26 जनवरी है तो 26 जनवरी के दिन जो है लोकतंत्र की जीत हुई है, तो इसको हम लोकतंत्र का पर्व भी आज कहेंगे।
सर, छात्रों से क्या अपील करना चाहते हैं? अभी भी छात्र प्लानिंग कर रहे थे, उनको आप क्या कहना चाहते हैं आप?
नहीं, छात्रों से हम ये अपील करेंगे कि अभी जो रेलवे ने कहा है तो रेलवे भी हमारा ही है। रेलवे ऐसा नहीं है कि रेलवे कहीं और का है, रेलवे भी हमारा है, रेलवे की संपत्ति भी हमारी है। और हिंसा अगर होती है तो साधारण लोगों को जो नुकसान होता है वो गलत भी है। तो कहीं ना कहीं से अब हम लोगों को रेलवे के अगले नोटिस का इंतज़ार करना चाहिए, लेकिन बहुत दिन इंतज़ार नहीं करना चाहिए। बहुत दिन तक इंतज़ार होगा भी नहीं अब बच्चों से, मेरे कहने या नहीं कहने से कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। बच्चे अब बहुत दिन तक इंतज़ार नहीं करेंगे। एक सप्ताह के अंदर आपको इस बात पे संज्ञान लेना होगा। इस बात पे ऐसा नहीं है कि आपको बहुत ज़्यादा काम है तो ये भी आपका एक काम है। अगर आपके पास बहुत ज़्यादा काम है तो एक करोड़ लोगों का काम भी एक काम है, तो आपको इस पर बहुत जल्द डिसीजन लेना होगा। एक सप्ताह तक हम बच्चे से यही नम्र निवेदन करेंगे कि अगले नोटिस तक बच्चे एकदम शांति मेंटेन करें। एकदम किसी भी प्रकार का आंदोलन अब अभी फ़िलहाल नहीं होना चाहिए। और कुछ दिन तक, बहुत दिन तक नहीं, कुछ दिन तक, दो से चार दिन तक इंतज़ार करेंगे रेलवे के अगले नए नोटिस का।
सर सर आपको क्या लगता है सर, बिहार के बच्चों को आप कैसे देखते हैं कि पूरे देश भर में ये ntpc चाहे group-d को लेकर एग्जाम था, लेकिन बिहार ने हमेशा की तरफ पहल किया और एक तरह से कहें तो आंदोलन भी हुआ तो अहिंसात्मक ही हुआ है। अंतिम में जाकर arrah में कल ट्रेन में बोगी में आग लगाया गया और रेलवे को झुकना पड़ा, सरकार को हस्तक्षेप करना पड़ा। बिहार के छात्रों को लेकर आप क्या कहना चाहते हैं सर?
देखिए, बिहार के छात्र हमेशा से आंदोलन का नेतृत्व किए हैं। आप जयप्रकाश नारायण से उठा के देख लीजिए, बयालीस की क्रांति आप देख लीजिए, वो जो भी आंदोलन हुआ है बिहार से ही हुआ है।
बयालीस की क्रांति के समय में
और हम बिहारी ही तो हैं जिसको रेलवे पर हम बिहारियों का, बिहार यूपी और जो भी लोग हैं जो हिंदी भाषी क्षेत्र है, मेनली बिहार यूपी राजस्थान एमपी, इन लोगों का समझिए झारखंड है, इन लोगों का कब्जा है। हम लोगों को रेलवे के प्रति ये बच्चे इतना जी जान से मेहनत करते हैं कि कहने सुनने से बाहर। और ये समझिए कि जब भी क्रांति हुई है उसमें हिम्मत दिखाने का काम बिहारियों ने किया है और वही बिहारियों ने कर दिखाया। उसके बाद इलाहाबाद में भी बहुत जगह पर आंदोलन हुआ तो यूपी वाले भी साथ आए हैं, उनको भी बहुत बहुत धन्यवाद कि वो लोग भी साथ आए हैं। और अभी लेकिन फ़िलहाल के लिए इस आंदोलन को तत्काल रोक देना चाहिए जब तक कि रेलवे का नया नोटिस नहीं आ जाएगा। लेकिन हम तब तक आपको रुकने नहीं कहेंगे छः महीना, आप छः दिन वेट कर लीजिए जब तक कि रेलवे अपने तरफ से फिर से कुछ क्लियरिफिकेशन नहीं करती। लेकिन रेलवे को मैं रेलवे भर्ती बोर्ड से तो कोई बात ही नहीं करना, वो तो समझिए कि सबसे घटिया बोर्ड अगर कोई बोर्ड अब बचा है तो वो रेलवे भर्ती बोर्ड है। और मैं माननीय सरकार से ये अनुरोध करूंगा कि इस पर तुरंत संज्ञान ले और एक सप्ताह के अंदर ये डिसीजन दें, क्योंकि बच्चे उससे ज़्यादा बर्दाश्त करने वाले नहीं हैं।
तो आपको बताएं कि बिहार में आंदोलन हुआ, बिहार के सभी जिलों में रेल रोका गया और उसका असर हुआ कि सरकार को हस्तक्षेप करना पड़ा और एक कमेटी का गठन किया जाएगा जो कि वार्ता करेगी, बात करेगी आखिर कहाँ पेच फंसा हुआ है रेलवे की इन भर्तियों में। साथ साथ आपको बता दें कि SK jha सर का साफ कहना है कि ये कमेटी के नाम पर जो है अब छः महीना नहीं लटकाया जाना चाहिए, हफ्ता दिन के अंदर में इसका निर्णय हो जाए और इसका फल जो है वो भी आ जाना चाहिए, यानी कि रिजल्ट जो एक्स्ट्रा देना है वो भी दे दिया जाना चाहिए और group-d से मेंस हटा लिया जाना चाहिए। तो हफ्ता दिन का समय है और आशा है कि जो भी छात्र अभी आंदोलित थे वो कम से कम सरकार के इस वादे पर विश्वास करेंगे और वेट करेंगे, क्योंकि निर्णय जो है उनके पक्ष में होने की संभावनाएं बनते अब जा रही है। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए लाइक शेयर करें, हमारे चैनल The India Top को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।